भगवान बुद्ध के उपवास करने के पीछे क्या कारण थे? लोग किन कारणों से उपवास करते हैं? And last but not the least, fasting आपके वजन को कम करने में कैसे मदद कर सकती है? Hello and welcome to Nourishing Kaka. आज से लगभग 2500 साल पहले जब सिद्धार्थ गौतम ने अपना राजपाट छोड़कर FASTING शुरू की, तो उस FASTING, उस उपवास के पीछे उनकी सोच एकदम साफ थी, और वो ये कि FASTING उन्हें खाने पीने की आदतों की गुलामी से आज़ादी दिला सकती है। उनका सोचना था कि जब तक हम रेगुलर FASTING करके अपने शरीर को डिटॉक्सिफाई नहीं करते, तब तक अपने माइंड को डिटॉक्सिफाई करना असंभव है। जब तक हम अपने शरीर की खाने पीने की छोटी-छोटी इच्छाओं पर भी विजय प्राप्त नहीं कर सकते, तो हम अपने दिमाग में चल रहे अनगिनत ख्यालों को कंट्रोल करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। जब वे राजकुमार थे और महलों में रहते थे, तो उन्होंने अपने चारों तरफ लोगों को अपना पूरा समय खाने पीने की इच्छाओं को पूरा करने में और अन्य सेंसरी प्लेजर्स एक्वायर करने में ही बिताते देखा था। दूसरी तरफ उन्होंने ऐसे गरीब और लाचार लोग भी देखे थे जिन्हें खाने पीने के लिए दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती थी, और उन्होंने पाया था कि इन दोनों ही सिचुएशंस में लोग लगातार खाने पीने के बारे में ही सोचते रहते हैं। एक गरीब व्यक्ति जिसके दो वक्त के खाने का भी कोई विशेष साधन नहीं है, उसके दिमाग में सिर्फ एक ही ख्याल चलता रहता है, और वो ये कि उसे अगला भोजन कब मिलेगा। और यदि उसके दिमाग में ये ख्याल चलता रहता है तो ये बात समझ में आती है। उसका खाने के बारे में सोचते रहना एकदम लॉजिकल है, इट इज कंप्लीटली जस्टिफाइड, क्योंकि भोजन जिंदगी की पहली जरूरत है। लेकिन जिन लोगों के पास पैसा है और जिन्हें खाने पीने के साधनों की कोई कमी नहीं है, जिनके घर में खाने पीने की चीजों के ढेर लगे हुए हैं, वे भी अपने दिमाग पर कंट्रोल न कर पाने की वजह से पूरा दिन खाने पीने के बारे में ही सोचते रहते हैं। और भगवान बुद्ध ने रियलाइज किया कि यदि हमारा दिमाग पूरा दिन खाने पीने के बारे में ही सोचता रहेगा या इस तरह की छोटी बातों के बारे में सोचता रहेगा और जीवन की बेसिक नेसेसिटीज, छोटी-छोटी जरूरतों और महत्वहीन इच्छाओं के बारे में ही सोचता रहेगा, तो फिर वो आत्मिक उन्नति के बारे में, स्पिरिचुअल एनलाइटन के बारे में कभी भी नहीं सोच पाएगा। और इसीलिए उन्होंने खुद FASTING शुरू की। उनके FASTING शुरू करने का जो सबसे बेसिक कारण था वो यही कि वे अपनी बॉडी पर और अपने माइंड पर एक ऐसा कंट्रोल पाना चाहते थे जिसके चलते वे खाने पीने के विचारों से आगे जा सकें और मानवीय जीवन के कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण पहलुओं के बारे में सोच सकें। और एक बार जब उन्होंने ये कर लिया तो उसके बाद उनके स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट का रास्ता खुल गया और उसके बाद उन्होंने जो आत्मिक उन्नति की वो इतनी विशाल थी, वो इतनी कॉम्प्रिहेंसिव थी, वो इतनी ओवर रीचिंग थी कि आज हम उस पेड़ की भी पूजा करते हैं जिसके नीचे बैठकर वे मेडिटेशन किया करते थे। तो जैसा कि आप समझ सकते हैं कि यदि भगवान बुद्ध ने FASTING शुरू की तो उसका सबसे बड़ा कारण था स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट अटेन करने की उनकी इच्छा। और लगभग इसी तरह की प्रक्रिया भगवान महावीर ने और बाद में महात्मा गांधी ने भी अपनाई। इन सबने FASTING को स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट का एक टूल बनाया। लेकिन हर व्यक्ति भगवान बुद्ध, भगवान महावीर या महात्मा गांधी तो नहीं होता, और इसीलिए हर व्यक्ति के FASTING करने के कारण भी अलग-अलग होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब मैंने अपनी FASTING शुरू की तो वो मैंने बेसिकली अपनी बीमारी से, अपने एक्जिमा से छुटकारा पाने के लिए शुरू की थी। आज से लगभग 20 साल पहले मुझे एक्जामा, एक्जिमा जिसे सोरायसिस भी कहा जाता है, उसकी प्रॉब्लम हो गई थी। ये एक ऑटो इम्यून डिसीज है और आज भी मेडिकल साइंस के पास उसका कोई विशेष इलाज नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि जब आपको एक बार एक्जिमा या सोरायसिस हो जाता है तो वो आपकी चिता तक या आपकी कब्र तक आपके साथ जाता है। और जब मुझे ये बीमारी हुई तो मुझे उस पर काबू पाने के लिए स्टेरॉइड्स प्रेस्क्राइब किए गए। उसमें उन डॉक्टर्स की कोई गलती नहीं थी क्योंकि आज भी स्टेरॉइड्स ही प्रेस्क्राइब किए जाते हैं। और उस वक्त मैं अपनी बीमारी से इतना परेशान था कि मैंने मजबूरी में उन स्टेरॉइड्स का कुछ दिनों तक इस्तेमाल भी किया। लेकिन एक बार जब मुझे उस बीमारी से टेम्पररी रिलीफ मिल गई तो फिर मैंने उसे परमानेंटली रिमूव करने के बारे में सोचना शुरू किया। और मुझे इस सच्चाई को जानने और समझने में कई साल लग गए कि सोरायसिस का असली कारण मेरी अपनी खाने पीने की गलतियाँ थीं, मेरी अपनी गलत लाइफस्टाइल थी। और इसीलिए उन गलतियों से छुटकारा पाने का सबसे पहला, सबसे सही तरीका यही था कि उपवास किया जाए, FASTING की जाए। और इसीलिए मैंने FASTING करनी शुरू की, इसीलिए मैंने उपवास करने शुरू किए।
मैंने ज़िंदगी में सबसे पहली बार जब फास्ट किया तो वो सिर्फ एक दिन का था, 24 घंटे का, और उसके पहले मुझे काफ़ी डर लग रहा था। लेकिन एक बार जब मैंने उसे कर लिया और जब दूसरे दिन मैं उठा और मैंने पाया कि मैं 24 घंटे खाना न खाने के बावजूद भी जिंदा हूं, तो उस रियलाइजेशन से मेरी ताकत बढ़ गई, मेंटल स्ट्रेंथ बढ़ गई। और उसके बाद मैंने और कई उपवास किए, एक दिन के उपवास किए, तीन दिन के, पाँच दिन के, सात दिन के, दस पंद्रह दिन के, बीस दिन के उपवास भी किए। और आखिर इन सब कोशिशों से मुझे कई सालों के बाद एक्जिमा से पूरी तरह से आज़ादी मिल गई। लेकिन हमारी ये दुनिया विशाल है, इसमें 800 करोड़ लोग बसते हैं और इन सब के सोचने का अपना अपना तरीका है। और इसीलिए जैसा कि मैंने पहले भी कहा, हर व्यक्ति के उपवास करने का, FASTING करने का कारण भी अलग-अलग होता है। दो कारण तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। पहला स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट के लिए या स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के लिए, और दूसरा अपनी एक्यूट और क्रॉनिक बीमारियों से निपटने के लिए या उनसे छुटकारा पाने के लिए। लेकिन आज की तारीख में FASTING का एक बहुत बड़ा कारण है weight loss. आजकल दुनिया में ओबेसिटी एक बहुत ही बड़ी समस्या है। पूरी दुनिया में लगभग 200 करोड़ लोग excess weight, abdominal fat accumulation, visceral fat और ओबेसिटी जैसी समस्याओं से ग्रसित हैं। और हमारे अपने देश में अधिकतर एडल्ट व्यक्ति एक्सेस वेट से या Belly-fat से परेशान हैं और इसीलिए कई लोग आज की तारीख में अपना वजन कम करने के लिए FASTING करते हैं या करने के बारे में सोचा करते हैं। शॉर्ट टर्म FASTING की वजह से मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस को एक नया बूस्ट मिलता है और इसीलिए FASTING weight loss की प्रोसेस को स्पीड अप कर पाती है। FASTING लाइपोलाइसिस की प्रोसेस को भी प्रमोट करती है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी ट्राइग्लिसराइड्स को ब्रेक डाउन करके उन्हें फैटी एसिड्स प्रोड्यूस कर पाती है और बाद में उन्हें एक नए एनर्जी सोर्स के रूप में इस्तेमाल कर पाती है। अभी हाल ही में मैंने वज़न कम करने के लिए एक weight loss programme develop किया है और इसके अलावा Belly-fat को कम करने के लिए एक डाइट बुक भी लिखी है, belly fat busting diet book. और इन दोनों पब्लिकेशंस में मैंने इस बात को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है कि कैसे जब आप ज़रूरत से ज़्यादा शुगर या रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स कंज्यूम करते हैं तो मजबूर होकर आपकी बॉडी उस एक्स्ट्रा शुगर को फैट में कन्वर्ट कर देती है और यही फैट सेल्स धीरे-धीरे आपके कमर के चारों तरफ, आपके एब्डोमेन पर, आपकी छाती पर, आपकी थाइस पर, आपकी हिप्स पर फैलने लगती हैं। और इसीलिए मोटापे को कम करने का या ओबेसिटी से छुटकारा पाने का सबसे आसान तरीका है अपने शुगर कंजम्पशन पर कंट्रोल करना।
और इसीलिए मैंने अपने इस वेट लॉस कोर्स में और अपनी इस belly fat busting diet book में ऐसी रेसिपीज को इंक्लूड किया है जिनमें शुगर या मैदे या रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है। अब इस तरह की रेसिपीज डिज़ाइन करने के पीछे मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य था और वो ये कि उन रेसिपीज को कंज्यूम करने वाले लोगों की बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस कम हो सके और over a longer period of time insulin sensitivity improve हो सके। लेकिन इंसुलिन सेंसिटिविटी को इंप्रूव करने के लिए, इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करने के लिए, लाइपोलाइसिस की प्राइस प्रोसेस को प्रमोट करने के लिए आपको ये डाइट बुक या ये वेट लॉस प्रोग्राम खरीदने की जरूरत नहीं है। मजे की बात यह है कि आप FASTING करके अपने घर में ही बिना कोई पैसा खर्च किए ये तीनों काम कर सकते हैं। यदि आप सिर्फ एक हफ्ते दस दिन में भी एक बार वाटर ओनली फास्ट करते हैं तो यह FASTING की प्रक्रिया कुछ ही महीनों में आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को इंप्रूव कर सकती है। और आज से कई साल पहले जब मैंने FASTING शुरू की थी तो मुझे भी इसी चमत्कार का फायदा नसीब हुआ था। रेगुलर FASTING की वजह से ही मेरी इंसुलिन सेंसिटिविटी तब बेहतर हो गई थी और उसके चलते मेरी प्री डायबिटीज की समस्या भी ऑटोमेटिकली गायब हो गई थी। और मजे की बात यह है कि ये सब उपवास करते वक्त मेरा लक्ष्य या मेरा टारगेट था एक्जिमा या सोरायसिस से मुक्ति पाना, लेकिन उसके साथ ही साथ एक और जादू हो गया और वो ये कि मेरा वजन ऑटोमेटिकली कम हो गया। मेरा वजन चौहत्तर किलो की ऊंचाइयों से गिरते गिरते 59 किलो तक पहुंच गया और पिछले कई सालों से अब मेरा वजन इसी आइडियल लेवल के आसपास होवर करता रहता है। अब मेरा वजन कभी भी उस ideal body weight लेवल से ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं करता और ये कमाल भी FASTING की वजह से ही पॉसिबल हुआ है। इनफैक्ट मेरे FASTING करने का मुझे जो सबसे बड़ा बेनिफिट मिला वो ये कि इस FASTING की वजह से फूड और फूड प्रोडक्ट्स के साथ मेरी पूरी रिलेशनशिप बदल गई। आज मैं पूरा दिन खाने पीने की चीज़ों के बारे में नहीं सोचता रहता। आज खाने पीने का प्रोग्राम मेरी ज़िंदगी का एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है। आज मैं जो भी भोजन खाता हूं उसे सिर्फ अपनी बॉडी को बेस्ट क्वालिटी की एनर्जी देने के लिए खाता हूं। मैं उसे कभी भी सिर्फ टेस्ट या जायके के लिए नहीं खाता। अब यहां आप मेरी इन बातों का मतलब ये ना निकाल लें कि मैं अचानक कोई साधु या सन्यासी बन गया हूं <laughs> या स्पार्टा में रहने चला गया हूं या जॉको विलिंक या डेविड गॉगिंस को फॉलो करने लगा हूं।
या ऐसा कोई इंसान बन गया हूँ जो अपने जीवन में खाने पीने के आनंद को जानबूझकर नकारता है। Not at all, not at all, ऐसा कुछ भी नहीं है। This is not the case. मैं आज भी बहुत सारी चीजें खाता हूँ, लेकिन उन्हें सिर्फ टेस्ट के लिए नहीं खाता। मैं जब भी कोई फूड प्रोडक्ट आज की तारीख में अपने मुंह में डालता हूं तो उसके पीछे सबसे पहला मकसद यही होता है कि ये फूड प्रोडक्ट मेरी बॉडी को और मेरे माइंड को और मेरी सोल को कितना नरिश करेगा। और इसीलिए मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपीज या डिशेज मेरे वजन को मेरे आइडियल बॉडी वेट लेवल के आसपास ही मेंटेन रखती हैं। तो ये तो रहे कुछ वो कारण जिनकी वजह से लोग FASTING किया करते हैं। लेकिन यहां मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये लिस्ट कंप्लीट नहीं है। इसके अलावा FASTING करने के और भी कई कारण हैं। उन सब कारणों की चर्चा हम करेंगे फिर कभी किसी और वीडियो में। लेकिन इस वीडियो को खत्म करने से पहले एक बात कहना जरूरी है, और वो ये कि FASTING चाहे जिस कारण से भी की जाए, भले ही वो स्पिरिचुअल डेवलपमेंट हो या वजन कम करने की प्रक्रिया, एक बात तय है कि FASTING की प्रोसेस आपके फूड के साथ, आपकी भोजन के साथ, फूड प्रोडक्ट्स के साथ आपकी रिलेशनशिप को हमेशा के लिए बदल देती है। Fasting changes your relationship with the food once and for all and for the better. एक बार जब आप कुछ दिनों के लिए FASTING कर लेते हैं, उपवास रख लेते हैं, व्रत रख लेते हैं, रोजा रख लेते हैं, तो आपके माइंड को और आपके दिमाग को यह समझ में आ जाता है कि भोजन सिर्फ हमारे शरीर को ऊर्जा देने का एक माध्यम है। और एक बार जब आपको यह समझ में आ जाता है तो उसके बाद आप फूड का इस्तेमाल अपने टेस्ट बड्स को सेटिस्फाई करने के लिए या एंटरटेनमेंट के लिए या इमोशनल स्ट्रगल से कोप करने के लिए नहीं करते। और एक बार जब आप ऐसा करने लगते हैं तो आपकी सेहत बेहतर होती जाती है। और सेहत से भी जो बड़ा फायदा आपको नसीब होता है वो होता है एक नए तरह की स्पिरिचुअल ब्लिस, एक नए लेवल की दिमागी शांति, जीवन को एक टोटली नए एंगल से देखने की ताकत। ठीक वही चीज जिसे प्राप्त करने के लिए एक दिन सिद्धार्थ गौतम ने FASTING शुरू की थी और जिसकी वजह से वे आगे चलकर भगवान बुद्ध बन गए और जिसकी वजह से आज हम उस पेड़ की भी पूजा करते हैं जिसके नीचे बैठकर वे मेडिटेशन किया करते थे।